आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है My English Pathshala चैनल पर। Welcome to my class. आज हम स्टडी करेंगे footprint without the feet, जिसके राइटर हैं एच जी वेल्स। ये स्टोरी एक सन की साइंटिस्ट और उसके अद्भुत आविष्कार की है, जिससे मानव शरीर इनविजिबल अर्थात अदृश्य बन गया। पर क्या वो इस अद्भुत आविष्कार का प्रयोग देश व समाज के हित के लिए करेगा या मात्र केवल अपने व्यक्तिगत स्वार्थों की पूर्ति हेतु, ये हम इस लेसन को पढ़कर जानेंगे। पर सबसे पहले जानते हैं इसके मेन कैरेक्टर्स के बारे में। ग्रिफिन एक साइंटिस्ट है। मिस्टर एंड मिसेज हॉल आइपिंग में एक इन अर्थात सराय के मालिक हैं। क्लर्जीमैन एक पादरी है और मिस्टर जेफर्स एक पुलिसमैन है। इस कहानी की सेटिंग दो जगहों लंदन और आइपिंग में दिखाई गई है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना लेसन। लंदन शहर के बीचों बीच दो लड़के एक व्यक्ति के पांव के निशान को देखकर हैरान हो गए कि ये कैसे हो सकता है कि पैरों के निशान तो बन रहे हैं पर कोई भी दिखाई नहीं दे रहा। तभी फिर अचानक से एक नया पद चिन्ह बना और एक के बाद एक नया निशान बनता जा रहा था। वो निशान सीढ़ियों से सड़क की ओर जा रहे थे। उत्सुकतावश उन लड़कों ने उस निशान का तब तक पीछा किया जब तक वो निशान धुंधले होकर गायब नहीं हो गए। दरअसल वो लड़के एक ग्रिफिन नाम के वैज्ञानिक का पीछा कर रहे थे, जिसने हाल ही में मानव शरीर को इनविजिबल अर्थात अदृश्य बनाने वाली एक दुर्लभ औषधि का आविष्कार किया था और उस दवाई को खाकर उसका शरीर शीशे की तरह ट्रांसपेरेंट हो गया जिसके आर पार देखा जा सकता था। ग्रिफिन एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट तो था ही, पर वो कानून का विरोधी व्यक्ति भी था। लंदन में उसकी लैंडलॉर्डी अर्थात उसकी मकान मालिक उसे पसंद नहीं करती थी और उससे अपना घर खाली करवाना चाहती थी। इनविजिबल होने के बाद अपनी मकान मालिकिन से बदला लेने के लिए ग्रिफिन ने उसके घर में आग लगा दी और कपड़े उतारकर वहां से भाग निकला ताकि कोई उसे देख ना पाए। और चलते समय उसके पैरों में कीचड़ लग गया और कीचड़ युक्त पैरों के निशान छोड़ता हुआ चला गया। उन दो लड़कों से तो ग्रिफिन ने आसानी से पीछा छुड़वा लिया जो लंदन में उसका पीछा कर रहे थे, पर उसकी प्रॉब्लम्स अभी खत्म नहीं हुई थी क्योंकि उसने लंदन में निर्वस्त्र होकर घूमने के लिए बिल्कुल ही गलत समय का चुनाव किया था। ये सर्दियों के मध्य का समय था और इतनी ठंड में निर्वस्त्र होकर घूमना ग्रिफिन के लिए असंभव था। ठंड से बचने के लिए उसने लंदन के एक बड़े स्टोर में प्रवेश किया। स्टोर बंद होने के बाद उसने एक बॉक्स को तोड़कर कपड़े निकाले और शीघ्र ही उसने कपड़े, जूते, ओवरकोट, हैट पहनकर एक मानव जैसा वो दिखने लगा। पास के ही एक रेस्टोरेंट के किचन से उसे कोल्ड मीट और कॉफ़ी मिल गई। उसे खाने के बाद उसने कुछ मिठाइयाँ व मदिरा पी और उसके बाद वो स्टोर में जाकर गद्दों पर सो गया। और सुबह आँख खुलने पर ग्रिफिन ने देखा कि स्टोर के वर्कर्स उसके पास आ रहे हैं, जिन्हें देखकर वो भयभीत हो गया और भागने लगा और वो लोग भी उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे भागे, पर खुद को बचाने के लिए ग्रिफिन को फिर से कपड़े उतारने पड़े। पर जनवरी की इस कड़ाके की ठंड में वस्त्रहीन होकर रहना आसान नहीं था, इसलिए इस बार वह एक थिएटर अर्थात नाटक कंपनी में घुस गया। उसने वहां पर माथे पर बांधने के लिए पट्टियां, मोछे, नकली नाक, काला चश्मा, हैट और बाकी कपड़े लिए और इसके बाद बहुत ही क्रूरतापूर्वक शॉपकीपर पर पीछे से हमला किया और उसका सारा धन छीनकर भाग गया।
ग्रिफिन अब लंदन की भीड़भाड़ से दूर जाना चाहता था और इसलिए वो आईपिन गांव चला गया। वहां पर मिसेस हॉल की इन अर्थात सराय में एडवांस देकर दो रूम बुक कर लिए। मिसेस हॉल भी इस मौसम में ग्राहक को देखकर खुश हो गई कि चलो कम से कम कोई तो आया, और इस कारण उसने उसकी अजीब शक्ल को देखकर भी कोई प्रश्न नहीं किया और अपनी इन में रहने दिया। मिसेस हॉल उससे फ्रेंडशिप करने का हर एक प्रयास कर रही थी, पर ग्रिफिन तो किसी से भी बात ही नहीं करना चाहता था। उसने मिसेस हॉल से कहा, मैं अकेले रहना चाहता हूँ और ये तो बिल्कुल नहीं चाहता कि कोई मुझे मेरे काम में डिस्टर्ब करे, और हाँ रही मेरे चेहरे की बात तो वो एक एक्सीडेंट में खराब हो गया है। मिसेस हॉल ग्रिफिन की अजीब आदतों व उसके क्रोधी स्वभाव को इसलिए अनदेखा कर रही थी क्योंकि उसने एडवांस में दो रूम का रेंट दिया था। लेकिन ग्रिफिन का चुराया हुआ धन ज़्यादा दिन तक नहीं चल सका और हाल ही में उसे स्वीकार करना पड़ा कि उसके पास अब धन नहीं है। कुछ समय बाद एक बहुत ही विचित्र घटना घटी। अर्ली मॉर्निंग में एक क्लर्जीमैन अर्थात पादरी और उसकी पत्नी स्टडी रूम में शोर सुनकर जाग गए। जब वो लोग उस कमरे में पहुंचे तो रूम एकदम खाली था और उनके पैसे को चुराया जा चुका था। पर इससे भी ज्यादा विचित्र घटना तो मिसेस हॉल के साथ हुई थी। मिस्टर और मिसेस हॉल सुबह जल्दी उठ गए और ग्रिफिन के रूम को खुला देखकर वो हैरान हो गए, क्योंकि अक्सर तो ये दरवाज़ा बंद ही रहता था, पर यदि कोई गलती से भी उसके रूम में चला जाता था तो वो एकदम आग बबूला हो जाता था। मिस्टर और मिसेस हॉल इस मौके का लाभ उठाकर उसके रूम की छानबीन करना चाहते थे। कमरा खाली था और उसका बिस्तर ठंडा था। इससे ये पता चलता था कि साइंटिस्ट काफी समय पहले ही अपने बिस्तर से उठ चुका था। पर सबसे ज्यादा विचित्र बात तो ये थी कि जो कपड़े व पट्टियां वो हमेशा ही पहनकर रखता था वो सभी आज कमरे में बिखरे हुए पड़े थे। पर अचानक मिसेस हॉल ने अपने कान के पास किसी के सांस लेने की आवाज़ सुनी और अगले ही पल बेड पर रखा हुआ हैट उछलकर उसके मुंह पर आकर लगा। फिर कमरे में रखी हुई कुर्सी सजीव हो गई और अपने आप हवा में उछलकर मिसेस हॉल पर धावा बोल दिया। जब डरकर वो पीछे मुड़ी तो कुर्सी ने उन्हें धक्का देकर रूम के बाहर निकाल दिया और कमरे का दरवाज़ा खुद ही बंद हो गया। मिसेस हॉल लगभग बेहोश होकर गिर पड़ी और उन्हें विश्वास हो गया कि कमरे में कुछ प्रेत आत्माओं का वास है और इस विचित्र से आदमी ने किसी प्रकार उन प्रेत आत्माओं को मेरे फर्नीचर में प्रवेश करा दिया है। मिसेस हॉल विलाप करते हुए कहती हैं कि मेरी माँ इस कुर्सी पर बैठा करती थी और कितनी अजीब बात है कि आज ये कुर्सी ही मेरे खिलाफ हो गई है। आस पड़ोस के लोगों को भी यही लगता है कि ये मुसीबत किसी जादू टोने के कारण ही थी। पर जब सबको ये पता लगता है कि पादरी के घर में चोरी हुई तो सबको उस विचित्र वैज्ञानिक पर ही संदेह होता है और ये संदेह तब और अधिक बढ़ गया जब उस साइंटिस्ट ने अचानक से नगद पैसे मिसेस हॉल को लाकर दिए, जबकि कुछ समय पहले ही उसने ये कहा था कि उसके पास कोई धन नहीं है। गांव के सिपाही को गुप्त रूप से बुलाया गया और पर पुलिस का इंतजार करने के स्थान पर मिसेस हॉल वैज्ञानिक के पास गई और उससे पूछा कि तुम खाली रूम में अचानक कैसे प्रकट हो गए और हाँ, तुम मेरी माँ की कुर्सी के साथ क्या खिलवाड़ कर रहे हो और तुम लोक लगे हुए रूम में कैसे अंदर आ गए। ये बातें सुनकर ग्रिफिन क्रोधित हो गया और वो चीखते हुए बोला, तुम्हें पता नहीं है कि मैं कौन हूँ और क्या कर सकता हूँ? और चीख कर बोला, मैं अभी तुम्हें दिखाता हूँ।
अचानक उसने अपनी पट्टियां, नाक और चश्मा उतार दिया और ये सब करने में उसे एक मिनट से भी कम का समय लगा। एक बिना सिर वाले व्यक्ति को देखकर वहां मौजूद सभी व्यक्ति भयभीत हो गए। तभी पुलिसमैन मिस्टर जेफर्स वहां पर आ गए और वो ये देखकर हैरान हो गए कि उसे एक बिना सर वाले व्यक्ति को अरेस्ट करना था। मिस्टर जेफर्स को अपनी ड्यूटी करनी ही थी क्योंकि उस विचित्र वैज्ञानिक को अरेस्ट करने का ऑर्डर उसे मजिस्ट्रेट ने दिया था और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता चाहे वह व्यक्ति सिर वाला हो या बिना सिर वाला। पुलिसमैन एक ऐसे व्यक्ति को पकड़ने का प्रयास कर रहा था जो जैसे जैसे अपने कपड़े उतारता जा रहा था वैसे वैसे ही अदृश्य होता जा रहा था। अंत में वो पूरी तरह से इनविजिबल हो गया और जब कुछ और लोगों ने उस पुलिसमैन की हेल्प करने की कोशिश की तो उन सभी को भी मार खानी पड़ी। अंत में जेफर्स ने उस इनविजिबल साइंटिस्ट पर काबू पाने के लिए अंतिम प्रयास किया तो वो एक जोरदार मुक्का खाकर बेहोश हो गया। वहां मौजूद सभी लोग घबरा गए और चीखने लगे कि उसे पकड़ो पकड़ो, पर यह केवल कहना ही आसान था, करना बिल्कुल नहीं। और ग्रिफिन ने खुद को झटका देकर छुड़वा लिया और ये कोई नहीं जानता कि उसे कैसे पकड़ा जाए और कहाँ से पकड़ा जाए। यहाँ पर ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करें। Thanks for watching the video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care.